कि नमस्कार आज हम बात करेंगे ब्रेस कैंसर या स्तन कैंसर के बारे में आप लोग पढ़ रहे होंगे कुछ लोगों को यह जग्यासा भी होती होगी कि ब्रेस कैंसर क्या है आजकल हर जगा नियूस पेपर में सुनने को आ रहा है कि कैंसर बढ़ रहा है ब्रेस कैंसर भी बढ़ रहा है 20 साल पहले जो हालत थी अब उसके कंपरिजन में कैंसर के काफी मरीज आ रहे हैं और कैंसर से ब्रित्यू भी हो सकती है जिसकी वज़े से इससे डर भी लगता है तो आईए जानते हैं कि ब्रेस कैंसर क्या होता है और इससे कैसे बच सकते हैं या इसे कैसे जर्दी पकड सकते हैं जी हां ब्रेस कैंसर कैंसर है जो महिलाओं और पुर्षों दोनों में हो सकता है लेकिन हां यह महिलाओं में ज्यादा होता है अब ये जानते हैं कि इसके चिन्न कैसे होते हैं ताकि इसे हम जर्दी पकड़ सके देखिए breast cancer या कोई भी cancer जो होता है वो एक गाठ के रूप में होता है जिसे हम lump भी बोलते हैं या breast में एक चोटी गाठ से cancer शुरू होता है और ये जो गाठ है cancer की गाठ वहां से breast में से शुरू होके ये काक में भी जा सकती है और शरीर में बाकी हिस्से में भी फैल सकती है इसलिए कहा जाता है कि अगर 20 साल से उमर ज्यादा है किसी भी इस्तरी की तो उसे महीने में एक बार जरूर अपने breast का मुआयना या परिक्षर करना चाहिए जिसकी वज़े से अगर कोई भी छोटी सी गांट हो चाहे तो वो मटर के साइस की हो सकती है या बढ़के वो नीबू की सा इसकी भी हो सकती है पकड में आ जाए breast cancer की जो गांटे होती है शुरुवात में उनमें दर्द नहीं होता है इसलिए लोग कई बार छोड़ भी देते हैं कि दर्द नहीं है गांट है तो क्या करें और कई बार तो इस्त्रियों में शरम भी होती है इसलिए भी वो डॉक्टर के पास नहीं जाती है लेकिन हाँ अगर आपको breast में छूने में कोई भी गांट पता चल रही हो तो आप तुरंथ डॉक्टर के पास जाए breast में एक गांट भी हो सकती है और कई गांटें भी हो सकती है इसके अलावा काक में भी गांटें हो सकती है इसके गांट के अलावा और क्या क्या चिन्न हो सकते है breast cancer के निपल से discharge हो सकता है निपल से discharge कई बार और तो को ऐसे भी होता है लेकिन अगर discharge में खून आता रहे तब वह एक breast cancer का लक्षर हो सकता है इसके अलावा breast cancer के चिन्धों में अगर किसी भी एक breast या इस्तन का size बढ़ने लगे और उसमें से अगर सूजन या बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे या ऐसा लगे कि हाँ कई बार फोड़े हो रहे हैं antibiotic का course दे रहे हैं ठीक नहीं हो रहे हैं तो यह भी cancer की तरफ इशारा कर सकते हैं फिर अगर breast cancer breast में सिमित है तो गाठे हो सकती है पर यह शरीर के बाकी हिस्से में भी फैल सकता है अगर यह बाकी हिस्से में फैल जाए तो उससे भूक लगना हो जाता है कि कम हो जाए और उसके में कमजोरी आ सकती है और इसकी वज़े से वजन भी कम हो सकता है तो हमेशा सबसे जरूरी बात यह है कि महीने में एक बार जरूर अपने breast का मुआएना करे गाठ को देखें अगर कोई भी गाठ बन रही है तो वो breast cancer हो सकती है एक जो और जरूरी बात है जानने वाली कि गाठ बहुत सारी वजहों से होती है बहुत सारी गाठे ऐसी होती है जो cancer नहीं होती है तो इसी लिए अगर गाठ पता भी चल रही है तो डरने की जरूरत नहीं है जागरुक बनने की जरूरत है आप डॉक्टर के पास जाईए और जरूर जाच करवाईए कि जो गाठ हो रही है वर ब्रेस कैंसर की गाठ है या किसी और वज़े से हो रही है यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल दा हेल्थ केर टुड़े और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले हर दस गाठों में से आट गाठें कैंसर की नहीं होती है तो इसलिए आपको बहुत डरने की जरूरत नहीं है लेकिन हां उसे निगलेक्ट मत करिए देखिए ये तो चिन्न हो गए अब इसके लावा ये जानते हैं कि और कैसे हम ब्रेस कैंसर को जल्दी पकड़ सकते हैं एक हमने उसका जो जाचे की और हमने उसको जड़ से खतम कर दिया उसका इलाज कर लिया इसके अलावा हम ब्रेस कैंसर की स्क्रीनिंग भी कर सकते हैं स्क्रीनिंग का मतलब ये है कि छोटी छोटी गाठें जैसे कि एक सेंटीमीटर से छोटी गाठ जो है जो कि छूने से भी पत जांच होती है, मैमोग्राम जो है एक X-ray जैसी टेकनीक है, आज ये हर छोटे बड़े अस्पताल में ये सुविदा उपलब्ध है, अगर आपकी उमर या आपके घर में कोई ऐसी इस्तरी है, जिनकी उमर 50 साल से ज्यादा है, तो ऐसे किसी इस्तरी को आप मैमोग्राम का परी ब्रेस कैंसर से कैसे बच सकते हैं, सबसे अच्छी बात तो यही है कि कैंसर हो ही न, देखिए जो सबसे जरूरी बात है, जो सबसे जरूरी चीज है वो यह है कि आप एक स्वस्त जीवनशैली अपनाए, हमारा जो खानपान है और जो हमारे रहने का और चलने का जो तरीका ह जो exercise हम करते हैं, इन सब बातों से cancer के risk पे बहुत फरक पड़ता है अगर हम खाने में भरपूर मात्रा में antioxidants लें, fruits लें, vegetables लें तो इससे cancer होने का risk अपने आप कम हो जाता है जितनी भी हरी भरी आपकी खाने की plate होगी, cancer का risk उतना कम हो जाता है और यह केवल breast cancer का ही नहीं, हर तरह के cancer के risk को कम करता है exercise बहुत जरूरी है, कितना exercise करें, जितना ज़्यादा कर सकते हैं, उतना करें पर कम से कम, अगर हफते में आप 5 दिन भी आदे घंटे की walking कर सकते हैं, jogging कर सकते हैं तो वह भी cancer के risk को कम करती है अगर आप शराफ का सेवन करते हैं, तो आपको शराफ का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए क्योंकि शराफ की वज़े से भी breast cancer बढ़ता है और इसके अलावा, अगर आप खाने में meat लेते हैं, तो जैसे कि red meat है इससे भी cancer का risk बढ़ता है, तो red meat भी नहीं लेना चाहिए एक और जो सबसे जरूरी बात है, और जो शायद बहुत कम लोगों को पता है अगर आप जो dinner का time है आपका, वो अगर आप जल्दी dinner लेते हैं जैसे कि 8 बजे या उससे पहले, तब ये भी cancer का risk कम करती है तो ये बात जानना जरूरी है कि क्या खाना चाहिए, लेकिन ये बात भी जानना जरूरी है कि कब खाना चाहिए इन दोनों बातों से cancer का risk कम किया जा सकता है तो जागरुग बनिये और स्वस्त रहिए cancer से बचके अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम ऐसे ही आपको cancer से जुड़ी हुई नई नई जानकानियों से अफगत कराते रहें